जय हिंद साथियों, हम जय हिंद बोलते हैं। जय हिंद बोलने से हमारी सेना को, हमारे जवान को सम्मान मिलता है। जब हम विद्यालय में थे तो भी अपने बच्चों को कहते थे कि प्रणाम सर करो, ठीक है, लेकिन उसके साथ जय हिंद बोलो। क्योंकि जय हिंद जब बोलते हो तो हमारी सेना और जवान को एक सम्मान मिलता है। तो चलिए आज हम एक टॉपिक लेकर चलते हैं कि भाषा कौशल। भाषा कौशल क्या है? भाषा कौशल जैसा कि शब्द को आप देख रहे हैं कि भाषा को समझ रहे हैं, जो हम बोलते हैं, अपने विचार को, अपनी बातों को, अपनी सोच को जिस माध्यम से हम व्यक्त करते हैं उसे भाषा कहते हैं उसे हम। और <clears throat> भाषा बहुत तरह की भाषाएँ, बहुत भाषाएँ हैं, तो हम किसी एक भाषा की बात अगर करते हैं तो हम भाषा को कैसे सीखते हैं, बच्चे हमारे भाषा कैसे सीखते हैं। तो आप देखेंगे कि जब बच्चे का जन्म हुआ, जन्म के बाद बच्चे क्या होता है, घर की भाषा को सुनना शुरू करता है वो। मातृभाषा क्या? मातृभाषा यानी कि माँ की गोद में जो भाषा सीखी जाती है उसे हम मातृभाषा कहते हैं। तो सबसे पहले बच्चा क्या है कि अपने माँ की गोद में माँ की भाषा को सीखता है। अगर माँ हिंदी बोलती है तो बच्चा भी हिंदी बोलेगा, अगर माँ बंगाली बोलती है तो बच्चा भी बंगाली बोलेगा। लेकिन वो सीखता है कैसे, उसका सीखने का क्रम क्या उसका है? तो सीखने का प्रक्रिया उसका ये है कि सबसे पहले वो बच्चा बालक अपने घर में, परिवार में भाषा को सुनता है। यानी कि <clears throat> कोई भी काम करने के लिए या कुछ भी अपने विचार को व्यक्त करने के लिए, कुछ बोलने के लिए, अपनी बात को रखने के लिए किस भाषा का लोग प्रयोग करते हैं वो। तो सबसे पहले क्या होता है कि वो अपनी भाषा को घर में सीख लेता है, बोलता नहीं अभी, पूरी भाषा को सीख लेता है वो। जब भाषा पूरी सीख लिया उसके बाद क्या होता है कि आप देखते होंगे कि फिर उसको थोड़ा सा बड़ा होता है तो बच्चे घर में सिखाते हैं गार्जियन कि मम्मी बोलो, पापा बोलो, पानी बोलो, इस तरह से छोटे छोटे शब्द को सिखाते हैं वो। और बच्चा फिर यहीं से फिर बोलना शुरू करता है। बच्चे उसे भाषा पता है कि किस वस्तु को हम क्या बोलेंगे, किस कार्य के लिए हम किस भाषा का प्रयोग करेंगे, वो पता उसको हो गया, वो सारा कुछ जान गया वो। लेकिन अब उसको बोलना बोलना सीखना है वो, तो फिर बोलना सीखता है। अब देखिए इसके लिए क्या है कि एक शब्द है, आ, हिंदी में एक शब्द है सुबोपली। आप देखेंगे कि सु देखिए इस तरह से सुबोपली है। ये हिंदी में एक संक्षिप्त शब्द है, एब्रीवेटेड है ये। सु से होता है सुनना होता है, बो से बोलना, प से पढ़ना और ली से लिखना होता है। यानी बच्चों का जो भाषा सीखने का स्टेप है यही है आपका। पहला स्टेप है सुनना, उसके बाद फिर बोलना शुरू करता है। इसके बाद फिर क्या होता है कि यहीं पर हमसे मिस्टेक होती है यहाँ पर कि जब बच्चे को हम पढ़ाना शुरू करते हैं जब हम बच्चे को पढ़ाना शुरू करते हैं तो हम उसको लिखाने का कार्य करते हैं। यहीं पर हम मिस्टेक करते हैं। अगर बच्चा विद्यालय जाता है तो शिक्षक क्या करते हैं, अगर क्लास वन में उसका एडमिशन हुआ, वह लिखना नहीं जानता है, तो सबसे पहले क्या करते हैं कि वो उसको बच्चे को लिखाना सिखाते हैं। लिखो क ख ग या ए बी सी डी लिखाना सिखाते हैं। और जो हमारा तीसरा स्टेप है पढ़ना, उसको बिल्कुल जो है छोड़ देते हैं, उसको उसको बाद में फिर करते हैं। तो यहाँ पर क्या होता है कि बच्चों को भाषा सीखने में, लिखने में बहुत परेशानी होती है इसमें यहाँ पर, है ना। तो इसको आप देखिए, इसका स्टेप देखिए, पहले आप, पहला स्टेप क्या है, पढ़ना है तीन नंबर में, फिर उसके बाद फिर लिखना है। तो बच्चों को सबसे पहले पढ़ना सिखाइए आप, लिखना नहीं सिखाइए उसे। वो पुस्तक आती है, उसमें कविता है, कहानी है, वो कविताओं को देख करके, किताब में, पुस्तक में देख कर पढ़ेगा वो, उसको देख देख करके पढ़ना सिखाना पहले है। अब देखिए होता है क्या कि जब हम पढ़ना उसको सिखाते हैं तो सारी कविताएँ वो याद कर लेता है, वो सारी कविताएँ उसके मन में बिल्कुल याद हो जाता है वो, और पढ़ना, खुद पढ़ना शुरू कर देगा वो। आप बोलिएगा तो पढ़ना शुरू कर देगा, लगातार पढ़ना शुरू कर देगा। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे उसको कि पढ़ना हम सिखाते हैं उसको हम। अब देखिए जैसे हम बताते हैं आपको, हम एक एग्जाम्पल हम लेते हैं इसका कि पढ़ना हम पहले क्यों सिखाते हैं। देखिए एक शब्द हम, एक शब्द को दो शब्द यहाँ पर पेपर पर आप देखें, इसको आप पढ़ें, इसको इसको दोनों दोनों शब्दों को पढ़िए। आप यह पाएंगे कि जो ऊपर लिखा हुआ है शब्द है उसको हम तुरंत पढ़ जाते हैं, आसानी से पढ़ जाते हैं, और नीचे का शब्द को पढ़ने में हमको थोड़ा सा टाइम लगता है, इसमें देर होती है। ऐसा क्यों हुआ? जबकि दोनों शब्द में आप ध्यानपूर्वक देखें कि दोनों शब्द में अक्षर का प्रयोग समान किया गया है। को ला का ता, यहाँ भी देखिए है को है सबसे अंतिम में, फिर ला है, ला शुरू में है, फिर का ता। जितना अक्षर ऊपर के शब्द में है उतना ही अक्षर नीचे के शब्द में है, लेकिन आपको पहले उसको पढ़ गया आसानी से, ऐसे पढ़ने में कठिनाई हो रही है। तो ऐसा होता है क्या? क्योंकि कोलकाता हमारी नज़र से कई बार गुजर चुका है, इसको, इस शब्द को हम कई बार पढ़ चुके हैं और इस शब्द का प्रतिबिंब हमारे मस्तिष्क पर बन गया है। अब हम उसको देखते के साथ पढ़ जाएंगे। यही बात बच्चों में होती है। जब बच्चा पढ़ने में एक्सपर्ट हो गया, वह पुस्तक को पढ़ना शुरू किया बिना लिखे हुए, तो पढ़ना, पढ़ने के बाद क्या होता है कि वो सीख गया पढ़ना। अब उसके सारे जो अक्षर आ रहे हैं, शब्द आ रहे हैं, छोटा शब्द बड़ा शब्द, तो वह क्या हो गया, उसके मन मस्तिष्क में उसका प्रतिबिंब बन जाता है, उसका इमेज बन जाता है। और जब उसको हम लिखना सिखाएंगे तो वो आसानी से लिखना सीख जाएगा वो। जैसे कि जब पढ़ना सिखाते हैं तो दीवार पर कुछ लिखा हुआ रहेगा तो अपने मन से पढ़ जाएगा वो। और जब पढ़ गया, इसका मतलब है कि अक्षर का वो प्रतिबिंब उसके मन में बन गया है, वो यानी प्रतिबिंब उसका स्थापित हो गया है। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, इसके बाद हम लिखना सिखाएंगे।
अब इसके बाद बहुत आसानी से वो लिख देगा वो। बिल्कुल वो आपको लिखा, उसको लिखना सिखाने में आपको कोई परेशानी होगी। इसे यहाँ पर एक भूल जो होती है, वह भूल हम शिक्षकों से कहेंगे, जो प्राइमरी टीचर हैं, क्लास वन टू के शिक्षक हैं वो, जो बच्चों को लिखना पढ़ना सिखाते हैं, उनसे हम कहेंगे, उनसे हम रिक्वेस्ट करेंगे कि बच्चों को पहले आप पढ़ना सिखाइए, उसके बाद लिखना सिखाइए। वो बहुत आसानी से वो पढ़ लीजिएगा। और क्लास वन टू में तो उसको बच्चे को, हर बच्चे को लिखना और पढ़ना बिल्कुल आना ही चाहिए उसको। अगर क्लास वन टू में अगर बच्चा लिखना पढ़ना नहीं जानेगा तो बच्चा फिर लाइफ में कभी नहीं पढ़ सकता है, वो बहुत पीछे हो जाएगा, पिछड़ जाएगा वो। क्योंकि अभी देखा जाता है ऐसे कि बच्चे सेवन में पहुँच गए, एट में पहुँच गए, वह लिखना नहीं जानता है, पढ़ना नहीं जानता है। तो इसके लिए हम बचपन में ही, यानी कि क्लास वन टू में हम उसको इस काम को, पढ़ने लिखने का काम को उसी क्लास में हम कर दें। और हम भाषा को जो सिखाएँ, इस बात का हमारा ध्यान रहना चाहिए इस बात का कि सबसे पहले बच्चों को हम पढ़ना सिखाएँगे और उसके बाद लिखना सिखाएँगे तो बहुत ही आसान हो जाएगा। और इस तरह से हम भाषा कौशल पर जो है वो बच्चों को बहुत अच्छे से उसका हम ज्ञान दे सकते हैं। ठीक है, धन्यवाद।